नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग देख रहे थे कुछ महत्पूर्ण कुश्चन्स और उनके आंसर्स ये सभी आपके IES PCS प्रेलेम्स के लिए बहुत ही महत्पूर्ण रहेंगे ठीक तो इस तरह के हम लोग 29 टेस्ट अभी तक खतम कर चुके हैं ये आपका 30 वा टेस्ट है तो चली हम देखते हैं तीसवे टेस्ट का पहला कुश्चन्स क्या है अपने उद्देशों की प्राप्ति की परश्चात निम्लिकित में से किस अंतराश्टी है समझोते संगठन को भंग कर दिया गया तो ये था आपका वन जीब तसकरी की परश्चात गटवन्दन वन और उसके संबर्दित उत्पादों की वर्थी अवे तसकरी पर लोगों और सरकारों का ध्याना कर्शित करने के लिए बर्श 2005 में 116 गटवन्दन की पहल की गई जो समान विचारधारा और देसों वाले सारुजनेक निजी सहेव पर आधारित था इसे ही वन निजी तसकरी के विरोध गटवन्दन का नाम दिया गया है ठीक डी ऑप्शन सही है पहले का कुश्यन है दूसरा क्या है मरोष्थली करन के संदर में निम्लिकित कत्रों पर विचार करना है किर्सी गत्विदियों में बिद्धी मरोस्तली करण की कारणों में से एक है सही है भारत मरोस्तली करण से निपटने के लिए सैवत्राष्ट अभी समय काहस्ताक्चर करता नहीं है यह आपका गलत है केवल एक कतन आपका इसमें सही है जो आपका दूसरा कतन गला थे इसमें सही क्या होगा बारत अक्टूबर 1994 को इस संदी में सामिल होगा तथा दिसंबर 1996 को इसकी पुष्टी की बारत की संदर्व में संदी से जुड़ी सभी विवस्थाओं के बीच समन बढ़ इस्थापित करने की जिम्मेदारी फर्यावेंड और बन जलवायू मंद्राले की है भारत मरुस्तली करन से निपठने के लिए सैयुक्त राष्ट अभी समय का हस्ताग चरकत करता देश थे क्विश्चन है तीसरा क्या है क्विश्चन सैयुक्त क्रियान वेंड परनने में लिखित में से किस से संबंदी थे याद रुखना यह है आपका क्योटू पोर्टु कॉल से यह ओप्शन सही है क्या है यह ओप्शन सही है क्योटू पोर्टु कॉल वस्तिता United Nations Femberg Convention on Climate Change से संबंदी एक अंतराष्टिय समझोता है जो इसके सदस्देशों के लिए उतसर्जन में कमी करने वाली अंतराष्टिय वाद्देकारी लक्ष तै करता है क्योटू पोर्टु कॉल 11.1987 को यापान के क्योटू सहर में अंगी कित किया गया था और यह है 16 फरबड़ी 2005 को प्रभावी रूप से लागू हुआ था Question है तीसरा Question था यह आपका तीसरा Question है हमारा अंगला चौत्रा Question निबलिकित में से कौन सादिस मरुस्थली करण से लडने के लिए सोडियम कार्वोक्सी मिथाईल सैलीलोज बिलेन जिसे सैलीलोज गम के नाम से भी जाना जाता है का प्योग करने के कारण चर्चा में रहा है तो यह था आपका चीन सही है अंगला Question है हमारा पांच निमलिकित कत्नों पर विचार करना है गिलोबल टाइगर फॉम एक मात अंतर सरकारी और अंतराश्टी ये निकाय जो विस भर में बागों के सरक्चन के लिए अभियान चला रहा है यह आपका सही है गिलोबल टाइगर फॉम का सची वाला है ढाका में अवस्तित है यह आपका गलत है इसमें कत्न एक आपका केवल सही 1994 में स्थाबित हुगा था है गिलोबल टाइगर फॉम इसका सची वाला है नई दिल्ली में है कहा है नई दिल्ली में याद रखिए इसका सची वाला है नई दिल्ली में है कुशन है पांच छटवा नेमले के कत्मों पर विचार करना है वेसल अभी समय खतरनाक अपसिष्टों की सिमा पार आवाजाही को नेतित करने और उनके निस्तारन ही तो एक अंतराष्टी है संदी है सही है मिनी माटा अभी समय मरकरी और इसके यह उखों से मानोगम पर्यावाइन की रक्षाई तो एक अंतराष्टी है संदी है यानि कि कुश्चन नमर 6 में आपके दोनों कत्म सही है C ओप्शन सही है कुश्चन है साथ क्या है कुश्चन नमर साथ ओजौन परत की सरक्षन की संदर में निमलिकीत कत्नों पर हमें बिचार करना है बारत मौन्टियल प्रोटोकॉल का भागीदार है लेकिन बेयेना कन्वेंशन का नहीं यह आपका गलत है मौन्टियल प्रोटोकॉल इसके सदस्तराष्णों के लिए वाद्देकारी है यह सही है हटाने के लिए किगाली संसुधन द्वारा वेना कन्वेंशन में संसुधन किया गया था यह आपका गलत है साथवे कुष्टियन में आपका किवाद दूसरा कतन सही है बाकी एक और तीन गलत है वेना कन्वेंशन वर्ष्ट 1985 में सुईकार किया गया और वर्ष्ट 1988 में लागू हुआ ओजोन परत की रक्षा के अंतराश्टी फिर्यासों के लिए एक फैंबर्ग के रूम में कार करता है हालाकि इसमें CFCS के उपयों के लिए कानूनी रूप से वाद्यकारी लक्ष सामिल नहीं है भारत वर्ष 1991 को ओजोन परत के सनक्षन के लिए वेना कन्वेंशन और सेप्टमबर 1992 को ओजोन परत का स्चैनल करने वाले पदार्थों पर मॉन्टियल प्रोटोकॉल का हिस्सा बना कब 1991 में कि गाली संसोदन मॉन्टियल प्रोटोकॉल 1987 को संसोदित करता है सुरू में मॉन्टियल प्रोटोकॉल में ओजोन चरन वाले पदार्थ सामिल थे कि गाली संसोदन के बाद इसमें HFC भी सामिल हो गई और जो ओजोन की कमी और साथ ही गिलोबल बार्विंग के लिए जिम्मेदार है कि गाली समझोता संबंदित देशों पर बात्दिकारी होगा ठीक जाब दोखें तो कुश्यन नंबर साथ में केबल आपका दूसरा गतन सही था कुश्यन है मारा अंगला आठ क्या है कुश्यन रामसर अभी समय किस अनुसार निमलिकी मैसेज किने आत्भूमी माना जा सकता है कम गहराई वाली समुद्री जल को मत से तालाब को, धान के केद को, नमक के मैदान को इसमें आठ में कुश्यन नंबर आप जो आठ है इसमें आपके चारों कतन होंगे कम गहराई वाली समुद्री जल को भी मत से तालाब, धान के केद, नमक के मैदान यानि कि चार में आपका डी होगा क्या होगा? D-Option सही होगा. Question है हमारा? No. क्या है? Question है, Montyle Protocol के संदर में निमलिकीत कतनों में कौन सा सही है? तो इसमें पहला कतन है, ये O-Jawn परत के सरक्चन के लिए एक अंतराष्टी संधी है. सही है. बारत मॉन्टियल प्रोटोकॉल का एक हस्ताक्षर करता है यह भी सही है यानि की कुश्यन नमबर 9 में आपका C option होगा क्या होगा? C option सही होगा कुश्यन है मारा 10 क्या है? C option है 10 सिक्योर हिमालय प्रियोजना के संदब में निमलोखित कत्रों में से कौन सा सही है यह एक 6 वर्षिये प्रियोजना है जिसका उत्देश उच्छ हिमालय फारी तंत में इस्थानी है एवं बैस्विक रूप से मत्पून जेविवित्ता, भूमी तथा वन संसादनों का संरक्षन करना है सही है सभी हिमालय राज यथा जम्मू कस्मीर, हिमाचल पिदेश, उत्राखंड, सिक्किन तथा अगणाचल पिदेश इसके दायरे में आते हैं यह आपका कहलत है यह प्रियोजना मुक्ष रोप से हिम्त तिंदुगा तथा अन्न संकटपन प्रजातियों और उनके अधिवासों का संरक्षन और लोगों की अजीविका की सुरक्षा पर केंदी थे यह आपका सही है कुश्यन नमबर 10 में आपका एक और तीन कत्म सही है दूसरा आपका गलत है केंद सरकार ने चार राज्यों कौन-कौन से हिमाचल पिदिश जंबू कस्मीर ओत्राखंड और सिक्क्यम में फैले हुए ओच्चे हिमालयी फरेश्थिति की तंत में इस्थानी और बैस्विक इस्तर पर महत्पूर्ण यह भी वित्ता भूमी और बन संसाधनों का सरक्षन सुनिश्चित करने के लिए सिक्योर हिमालय नामा के च्छै वरसी है परियोजना आरम की है ठीक है कुश्यन नमबर 10 में आपका एक और तीन सही था यानि कि D option सही था याद रखिए आपकी इस तरह की जितनी भी PDF होती है वो सभी टेलीग्राम पर डाल दी जाती है ठीक है कुश्यन है 11 क्या है सहयुक्तराष्ट परियावन कारिक्रम सहयुक्तराष्ट परियावन कारिक्रम के संदर में निम्लिकित कत्नों पर विचार करके उन्हें सही कत्न चुड़ना है यह एक अग्ड़ी पेसिप बैस्विक परियावन वणिये प्रादी करने जो सहयुक्तराष्ट पेणाली के अंतरगत Westwick पर्यावन एजन्डे को निर्धारित करता है और सतत्विकास के पर्यावनिये आयाम के अनकूल कर्यार्वन को बढ़ावा देता है एक कतन आपका सही है UNEP जवे पेप्ता पर सम्मेलन और प्रवासी पर जातियों के पर सम्मेलन के सची वालायों की मेजवानी करता है यह भी आपका सही है यानि कि question number 11 में आपके दोनों कतन सही है यानि कि C option सही है Question है यमारा 12 क्या है question number Tariff Traffic कि संदर में निमली कित कतनों में से कौन सा कतन सही है Traffic कि संदर में निमली कित कतनों में से कौन सा कतन सही है Traffic एक अगड़ी और गैर सरकारी संगटन है जो जबी वित्ता सरक्षन और सतत्विकास तोनों कि संदर में वन्न जीव एवं पादब पर द्वियापार पर बैस्विक इस्तर पर कार कर रहा है सही है Traffic का 2020 का लक्ष जबी वित्ता पर अवैद और आईस्तर बन्न जीव ब्यापार की दवाओ को कम करने में मदद करना बन्न जीव संदर क्षन थम्मानों कल्याड की लाग को बढ़ावा दिना है जो धाड़ी है इस तरफ ब्यापार से प्राप्त होता है Traffic का उद्देश सुनिश्यत करना है कि वन पादपों और जंदूओं के ब्यापार से फरक्ति के संरक्षन को कोई खत्रा ना हो आपके तीनों कथन सही है 12 में आपका तीनों कथन सही है यानि कि आपका D option सही होगा Question है तेरे अंगला क्या है Question निमलिकित में किने मरुस्थली करन का कारण माना जा सकता है सोचक और गरम जलवायू दसाएं गिलूबल बार्मिंग और निर्वनी करन अनुचित खेती के माध्यम से भूमी का अतीदुहन अधिक चराई, इसमें आपके चारो कतन, क्या हैं चारो यानि कि तेरे में आपका डी ओप्सन सेज़े क्विश्चन है, चोदे, क्या है क्विश्चन नमबर चोदे आद भूमियों, परांतराष्टी अभी समय की संदर में निम्लिकेत कतनों पर विचार करना है आद भूमियों पर अंतराष्टी अभी समय को रामसर कन्वेंशन कहा जाता है इस पर 1971 में हस्ताक चरूए थे, सही है अंतराष्टी महत के अद भूमिय, इस्थलों का रजिस्टर, जहां तक्नीकी विकास, पिदूसन या अन्यमानवी हस्ते छेपों के पर डामसरूर फारिस्तिति की सवभाव में परीवतन हुआ है या हो रहा है, या होने की संभाव ना है उसे मॉन्टेक्स रेकॉर्ड कहा जाता है भारत रामसर कन्वेंशन का एक हस्ताक चर करता देश है इसमें आपके तीनो कतन सही है कुश्चन नमर चोड़े में आपके तीनो कतन सही है यानी की D-Option सही है कुश्चन है आपका पंदर है, क्या है घातक पदार्थों की सीमा पार आवा गवन और निस्पादन से सम मन्दित पर कन्वेंशन की संदर्म में निम्लिकित कत्रों पर हमें विचार करना है वेसल कन्वेंशन घातक पदार्तों की सीमा पर पार संचलन पर नियंतर नोर्सके निस्तारण से सम्मंदित है सही है भारत ने वेसल कन्वेंशन की पुष्टी नहीं किये और वह इस कन्वेंशन का पक्षिकार नहीं है यह आपका गलत है वेसल कन्वेंशन राष्टीय सिमाओं में अब सिष्टों के संचलन के लिए नोटिस सह मती निगरानी यह तो कठोर नियमों को लागू करता है यह आपका सही है इसमें पंदरे में आपका किवद्दो कतन गलत है बाकी एक और तीन सही है याद रखना भारत बेसल कन्वेंशन का एक हस्ता चर करता देश है लेकिन अभी तक कन्वेंशन का पक चेकाल नहीं बन पाए तो पंदरे में आपका एक और तीन सही था यादि कि C आप्सन सही है कुश्य ने सूले क्या है सूले कुश्य नेमबर सूले है हमारा जारी डिक्सेनरी ओफ मार्टर्स की संदर में निम्लिखित कत्रों पर विचार करना है इसके संक्लन का कार रक्षा मंत्राल है द्वारं किया गया है कराये गया है यह आपका गलत है इसे अठारे सू संतावन के विद्रो की 150 भी वर्शगार्ट के उपलक्च में जारी किया गया है यह आपका सही है यानि कि दो कतन इसमें सही है बाकी एक आपका गलत है याद रखिए इसका संकलन कार आपका संस्किती मंत्रा ले द्वारा कराये गया है किस द्वारा संस्किती मंत्राल है द्वारा कुश्य नहीं मारा सत्र है क्या है वर्चूल सिम कार्ड के विषय में निमलिकित कत्रों में से कौन सा कत्र सही है वर्चूल सिम कार्ड के विषय में निमलिकित कत्रों में से कौन सा कत्र सही है यह ही computer जनित संक्या है सही है यह voice call और SMS के को data Wi-Fi connection पर इस्थानान्तित करता है यह आपका सही है यानि कि 17 में आपके दोनों के थन सही है C option सही होगा कुशन अठार है क्या है golden heights समाचारों में रहा है निमलिकित में से कौन सा देश इसके साथ सीमा साजा नहीं करता है तो यह है आपका मिस्स नहीं करता है Syria करता है लेमनान करता है Jordan करता है लेकिन मिस्स नहीं करता है golden heights दच्छिण पश्चमेशिया में इजराइल और Syria की सीमा पर 1800 किलिमीटर बगचित का एक पत्रीला पठारे यह जराइल सीरिया लेमनान और जॉर्डन से घरा हुआ है कुश्चन नमर अंगला हमारा 19 क्या है 19 वा कुश्चन है गैर परिवर्तनी है रेड़ पत्त की संदर में निम्लिकित कत्रों पर वीचार कीजिए क्या करना है वीचार करना है रेड़ पत्त अल्वकालिक बित्तीय साधन उपते हैं जो कम्पणियों द्वारा Russia पेश्चाउधार लेने के लिए जारी किये जाते हैं ये गलत है जिन रेड़ पत्तों को स्येरों में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है उन्हें गेर परिवर्थिनी रेड़ पत घा जाता है तो यह आपका सही है इसमें एक कतन आपका गलत है और दूसरा आप सही है रेड़ पत दीरगावधी के बित्तिये साधन होते हैं जो कम्प्टियों द्वारा पैसा उधार लेने के लिए जारी किये जाते हैं कुश्यन नमबर 19 में आपका C, सोरी B option सही है दूसरा कुश्यन है 20 क्या है कुश्यन कुश्यन है आपका 20 भारतिये बाईव सेना ने लेंग को भी अंतराष्टिये समुद्री एर एक्सपो लीमा 2019 में भाग लिया था इस एक्सपो के दौरान पहली बार सुईदी सी रोप से बिक्सित LCA तेजस लाड़ा कू बिबान का फिदर्शन किया गया निमले कितमे से किस देश में एक्सपो आयुजित किया गया था तो यह था आपका मलेसिया कुश्यन है मारा 21 क्या है पितेग बर्स 21 मार्च वो अंतराष्टी ये नसलिये भेदवावन हूलन दिवस मनाया जाता है इसके बिसाय में निमलिकित कत्रों में से कौन सा कत्रन सही है यह सयुक्तराष्ट अमेरिका में रंगभेद की नीती की समाप्ती की इश्मीती में पिती बर्स मनाया जाता है यह आपका गलत है वर्ष 2019 के लिए इसका बिसेता वर्थे राष्टबाद, लोक लोभावन बाद और चरम सेश्टतावादी विचारदाराओं का सामना करने परादारित है यह आपका सही है 21 में आपका दूसरा सही है पहला गलत है वर्ष 1966 में इस दिवस की गोशना की गई जो दच्छन अफीका में रंगवेद की नीती को समाप्त करने के संगयस को दरसाता है कुश्य नमर 21 का आपका बिए था कुश्य नमर 22 क्या है कुश्य नमर 22 है नवरोज पार्सियों का नव वर्ष उत्सव है इसके समद में नेमली कित कत्रों में से कौन सा कत्रों सही हो इसे यूनेसको के अंतरगत भारत की मानवता की अमोर्थ सांसकितिक बिरासत की सूची में अंकित किया गया या बसंत की सुरुआत और वेसाओ के दिन कुश्य नित करने के लिए 21 मार्च को मनाया जाता है यह आपका सही है यानि की 22 में कुश्यन में 22 में आपके दोनों कत्रों सही है DC सही है कुश्यन है 23 क्या है पॉल आर्मी वर्म के संदर में निमलिकित कत्रों में से कौन सा कत्रों सही है यह अमेरिका की इस्थानिक प्रजातिया सही है यह मुक्ता मक्का का उपयोग उपयोग करती है, यह भी सही है यह भारत में नहीं पाई जाती है यह आपका गलत है Question number 23 में आपका 1-2 सही है और बाकी तीसरा आपका गलत है यह तीसरा गलत है यह उड़ने वाले पतंगे कीट जुलाई 2018 में भारत पहुँचे थे और तब से सिलिलंका, वंगलादिस और म्यानमार थाइलेंड और चीन के युनार प्रांग तक फेल चुपे हैं ठीक कुश्टन नमबर 23 में आपका एक और दो सही था कुश्टन है 24 क्या है वर्ष 2019 का एवेल पुरुषकार पहली बार एक महिला करेन ओलेन बेट को दिया गया है एवेल पुरुषकार नमली कितमे से किस छित में दिया जाता है तो यद रखना गडित किछित में C आप्शन सही है क्या है C आप्चन सही है कुश्टन है मारा 25 चीज क्या है विक्वेटा पॉर पोईज तब समाचारों में था जब यह मैक्ष को तट पर मचली पकड़ने के जाल में मिरत अबस्था में पाए गया या गंबी रूप से लुप्त फिराय आई-ई-उ-सी-एन प्रजाती है और इसकी आखों किचारों और विशिष्ट काले गेरे की कारण इसे समुद्री पांडा की रूम में जाना जाता है इसके समंद में निम्लिकित कत्रों में से कौन सा कतन सही है यह जलिये इस्तंधारी वर्ग के अंतर गताता है सही है इसे मुक्त तोटोगा मचली पकड़ने के लिए त्यक्त होने वाले गिल नेट से खत्रा है यह आपका सही है यानि की कुश्चन नंबर 25 में आपके दोनों का थन सही है क्या होगा सी ओप्सन सही होगा 25 का तो चलिए यह थे कुछ मत्वून कुश्चन और उनके आंसर से चलिए इसी तरह के हम लोग कुश्चन देखते रहेंगे आंगे भी